जय हिंद दोस्तों। तो हम लोग Bihar S S C C G L third दो हज़ार बाईस यानी सचिवालय सहायक और bpsc assistant दोनों का हम लोग PRACTICE SET कर रहे हैं। तो हाँ, ये हमारा PRACTICE SET नंबर पंद्रह है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट किया जाए। देखिए पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजी को भारत में अपना व्यापार जमाने के लिए कड़े संघर्ष का सामना करना पड़ा। भारत का हाथ का बना कपड़ा इंग्लैंड में मशीनों से तैयार किए गए कपड़ों से भी श्रेष्ठ होता था। एतवे अपने माल के प्रति होड़ समाप्त करने के लिए उन्होंने क्या किया? ऑप्शन है कि भारत के जुलाहों के अंगूठे काटवाए थे, ऑप्शन बी है कि भारतीय माल पर इंग्लैंड में भारी आयात कर लगाए थे, या फिर ऑप्शन सी है कि माल की सप्लाई कम की गई थी, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी कार्य किए गए थे। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी कार्य किए गए थे। अगला क्वेश्चन है कि भारत के अंग्रेजी राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? ऑप्शन ए है कि क्लाइव को माना जाता है, ऑप्शन बी है वारेन हेस्टिंग्स को माना जाता है, ऑप्शन सी है कर्जन को माना जाता है, ऑप्शन डी है विलियम बेंटिक को माना जाता है। तो दोस्तों इसका जो है भारत के अंग्रेजी राज्य का संस्थापक क्लाइव को माना जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के आरंभिक गठन के समय इंग्लैंड में, ऑप्शन है महारानी विक्टोरिया शासक थी, ऑप्शन बी जेम्स प्रथम शासक था, ऑप्शन सी चार्ल्स द्वितीय शासक था, ऑप्शन डी है महारानी एलिजाबेथ शासक थी। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा महारानी एलिजाबेथ शासक थी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गांधी जी को सर्वप्रथम किस राजनेता ने राष्ट्रपिता कहा? ऑप्शन है लोकमान्य तिलक ने, सरोजिनी नायडू ने, या जवाहरलाल नेहरू ने, या सुभाष चंद्र बोस ने। तो इन्हें राष्ट्रपिता कहा था सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि संविधान सभा का मात्र कौन सा सदस्य अंग्रेजी नहीं जानता था? ऑप्शन है हसरत मोहानी ने, ऑप्शन बी है खान अब्दुल गफ्फार खान, ऑप्शन सी है मौलाना आज़ाद, ऑप्शन डी है शिब्बन लाल सक्सेना। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा खान अब्दुल गफ्फार खान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, इसी तरह का सेट हम लाते रहेंगे। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि वे कौन समाजवादी नेता थे जिन्होंने जिन्होंने हजारीबाग जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया? ऑप्शन है राम मनोहर लोहिया, ऑप्शन बी है अरुणा आसफ अली, ऑप्शन सी है जयप्रकाश नारायण, और ऑप्शन डी है नरेंद्र देव है।
तो ये थे जयप्रकाश नारायण थे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गांधी जी द्वारा यह कहकर कि उनकी कमाई देश की सेवा के लिए है, विदेशी शिक्षा देने से इनकार करने पर उनके किस पुत्र ने उनसे विद्रोह कर दिया? ऑप्शन है मनीलाल, ऑप्शन बी है हरिलाल, ऑप्शन सी है रामदास, ऑप्शन डी है देवदास। तो इसका उत्तर हो जाएगा मनीलाल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पौधों में भोज्य पदार्थ संचित होते हैं। ऑप्शन है मृदुदक में, ऑप्शन बी है स्थूल कोण ऊतक में, स्थूल कोण ऊतक में, ऑप्शन सी है फ्लोएम में, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर हो जाएगा मृत्युदक में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है विश्व का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? ऑप्शन है कमल, ऑप्शन बी है सूर्यमुखी, ऑप्शन सी है रैफलेसिया, ऑप्शन डी है गलोरी की लिली। तो सबसे बड़ा पुष्प है रैफलेसिया है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है किसी वृक्ष को अधिकतम हानि निम्न में से पहुंचाती है। ऑप्शन ए है कि उसकी पत्तियों में से आधी का नाश, ऑप्शन बी है सभी पत्तियों का नाश, ऑप्शन सी है उनकी आधी शाखाओं का नाश, ऑप्शन डी है उसकी छाल का नाश। तो इसका उत्तर हो जाएगा उसकी आधी शाखाओं का नाश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पौधों और उसके खाद्य भाग के युग्मों में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए है अदरक प्रकंद, ऑप्शन बी है प्याज मांसल पर्ण, ऑप्शन सी है आलू मूल, ऑप्शन डी है नारियल भ्रूणपोष। तो इसका उत्तर हो जाएगा आलू मूल, जो कि ये सुमेलित नहीं है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित पदार्थों में निम्नलिखित पादपों में से किसका संग्रह अंग तना नहीं है? ऑप्शन है ए कि गंगा का गन्ना का, ऑप्शन बी है अदरक का, ऑप्शन सी आलू का, ऑप्शन डी है शकरकंद का। तो इसका उत्तर हो जाएगा शकरकंद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तालाब का रेशम या जल का रेशम निम्न में से किसे कहते हैं? ऑप्शन है स्पाइरोगायरा को, ऑप्शन बी है यूलोथिरक्स को, ऑप्शन सी है क्लैमिडोमोनास को, ऑप्शन डी है म्यूकर को। तो ये कहा जाता है स्पाइरोगायरा को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है बीजांड में अर्धसूत्री विभाजन होता है। ऑप्शन ए है बीजांड काय में, ऑप्शन बी गुरु बीजाणु में, ऑप्शन सी है गुरु बीजाणु मातृकोशा में, ऑप्शन डी है बीजांड वृत्त में।
तो इसका उत्तर हो जाएगा गुरु बीजाणु मातृकोशा में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मंजरी पुष्पकम से विकसित होने वाला फल है। ऑप्शन है ए कि साइकोन्स, ऑप्शन बी है सीरोसिस, ऑप्शन सी फली, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर हो जाएगा सिरोसिस हो जाएगा, सोरोसिस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केला क्या है? ऑप्शन ए है सरस फल है, ऑप्शन बी पोम है, ऑप्शन सी पीपो है, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी है। तो केला एक प्रकार का सरस फल है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तना है? ऑप्शन ए है शलजम, ऑप्शन बी अदरक, ऑप्शन सी गाजर, ऑप्शन डी शकरकंद। तो ये तना हो जाएगा अदरक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया? ऑप्शन ए है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, ऑप्शन बी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन सी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर हो जाएगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वह रिट जो भारत में उच्चतम न्यायालय तथा अथवा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति अथवा व्यक्ति समुदाय को आदेश देती है कि वह अपना कर्तव्य पालन करे, वह है कौन सा रिट है? ऑप्शन ए है कि बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट, ऑप्शन बी उत्प्रेषण रिट है, ऑप्शन सी परमादेश रिट है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर हो जाएगा परमादेश रिट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकारों को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा था? ऑप्शन ए है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन बी है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ऑप्शन सी है समता का अधिकार, ऑप्शन डी है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो संविधान का आत्मा कहा जाता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में सॉरी संविधान में राज्य द्वारा किस आयु वर्ग के बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए प्रावधान है? ऑप्शन है ए कि तीन से नौ वर्ष, ऑप्शन बी छः से अठारह वर्ष, ऑप्शन सी छः से चौदह वर्ष के बच्चों को, या फिर ऑप्शन डी चार से दस वर्ष के बच्चों को। तो इसका उत्तर हो जाएगा छः से चौदह वर्ष के बच्चों को हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता समाप्त की गई है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद चौदह, ऑप्शन बी है अनुच्छेद पंद्रह, ऑप्शन सी है अनुच्छेद सत्रह, ऑप्शन डी है अनुच्छेद बयालीस।
तो अस्पृश्यता के बारे में अनुच्छेद कहा गया है और अनुच्छेद सत्रह में कहा गया, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया है किसे? ऑप्शन ए समाजवाद को, ऑप्शन बी अखंडता, ऑप्शन सी पंथ निरपेक्षता, ऑप्शन डी सभी को। तो ये सभी को जोड़ा गया है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चौदह वर्ष तक की बच्चों के बालकों को उचित शिक्षा उपलब्ध कराने संबंधी ग्यारहवें मूल कर्तव्य को किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है? ऑप्शन ए पंचानवा संविधान संशोधन, ऑप्शन बी पचासवां संविधान संशोधन, ऑप्शन सी छियासवां संविधान संशोधन, ऑप्शन डी इक्यानवा संविधान संशोधन। तो ये जोड़ा गया है छियासवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि चौदह वर्ष तक के बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए उपबंध करने का प्रयास करेगा, उक्त नीति निर्देशक किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद पैंतालीस, ऑप्शन बी अनुच्छेद छियालीस, ऑप्शन सी अनुच्छेद सैंतालीस, ऑप्शन डी अनुच्छेद अड़तालीस। तो इसका उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद पैंतालीस में कहा गया है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत है एक क्या है? संघ राज्य है, या फिर राज्यों का संघ है, या फिर प्रांतों का संघ है, या एक राज्य इकाई है। तो भारत एक राज्यों का संघ है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में शिक्षा व सेना क्षेत्र की उपाधियों को छोड़कर भारतीय संविधान में ब्रिटिश शासनकालीन उपाधियों को समाप्त कर दिया गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद सत्रह, ऑप्शन बी अनुच्छेद अठारह, ऑप्शन सी अनुच्छेद बीस, ऑप्शन डी अनुच्छेद बाईस। तो इसका जो है बताया गया अनुच्छेद अठारह में बताया गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट ने प्रसिद्ध तख्त ए ताउस यानी कि मयूर सिंहासन बनवाया था? ऑप्शन ए बाबर ने, ऑप्शन बी अकबर ने, ऑप्शन सी जहांगीर ने, ऑप्शन डी शाहजहां ने। तो मयूर सिंहासन यानी कि तख्त ए ताउस का किसने निर्माण करवाया था? तो ये बनवाया था शाहजहां ने बनवाया था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मुगल सम्राट चित्रकारी का महान पारखी माना जाता है? ऑप्शन ए हुमायूं को, ऑप्शन बी अकबर को, ऑप्शन सी है जहांगीर, ऑप्शन डी शाहजहां को। तो ये माना जाता है जहांगीर को माना जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस इतिहासकार ने कहा था कि अकबर का दीन इलाही उसकी मूर्खता का स्मारक था? ऑप्शन ए अब्दुल कादिर खान ने, option B B A B A Smith ने, ऑप्शन सी खाफी खान ने, ऑप्शन सी ऑप्शन डी है जादू नाथ सरकार ने।
तो ये कहा था किसने? वी ए स्मिथ ने कहा था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ पचहत्तर के स्वर्ण पदक विजेता विश्व कप हॉकी के भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? ऑप्शन ए है Aman Singh, option B Ajit Pal Singh, option C Roop Singh, option D Sandeep Singh. तो ये थे अजीत पाल सिंह थे। ऑप्शन नंबर नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, यह किस खेल से, यह किससे संबंधित है? ऑप्शन ए ध्यानचंद से, ऑप्शन बी मिल्खा सिंह से, ऑप्शन सी दिलीप सिंह से, ऑप्शन डी सी के नायडू से। तो ये संबंधित है किससे? ध्यानचंद से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर भारत का एकमात्र कीचड़ ज्वालामुखी है जो किस द्वीप पर है? ऑप्शन ए बारातांग द्वीप पर, ऑप्शन बी बारेन द्वीप पर, ऑप्शन सी कार द्वीप पर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो ये है बारातांग द्वीप पर है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या बिहार के सासाराम और रोहतास से राजस्थान के चित्तौड़गढ़ तक फैला हुआ है? ऑप्शन ए है अरावली, ऑप्शन बी विंध्य श्रेणी, ऑप्शन सी धारवाड़ श्रेणी, ऑप्शन डी कुंद पाह व्यवस्था। तो ये इसका हो जाएगा विंध्य श्रेणी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत सरकार के भूकंप क्षेत्र के अनुसार जैतापुर किस क्षेत्र में आता है? ऑप्शन ए जोन टू में, ऑप्शन बी जोन तीन में, ऑप्शन सी जोन चार में, ऑप्शन डी जोन पाँच में। तो ये आता है जोन चार में आता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पगडालिया पगडालिया बांध परियोजना किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है Arunachal Pradesh, option B Sikkim, option C Assam, option D Paschim Bengal. तो पगडालिया बांध परियोजना ये है कहाँ? असम में है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गिर केसर को भौगोलिक विशिष्ट पहचान दी गई है, वह यह किसकी प्रजाति है? ऑप्शन ए केसर की, ऑप्शन बी मिर्च की है, ऑप्शन सी अमार आम की, ऑप्शन डी सेब की। तो ये है किसकी? आम की है। गिर केसर किसकी प्रजाति है, किसकी पहचान है? विशिष्ट पहचान आम की है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रभागा नदी की चंद्रा और भागा नदियों के संगम किस स्थान पर होता है? ऑप्शन ए है लेह, ऑप्शन बी लाहौल और स्पीति, ऑप्शन सी है श्रीनगर, ऑप्शन डी है मिथानकोट यानी कि पाकिस्तान।
तो इसका उत्तर हो जाएगा लाहौल स्पीति हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध पर्यटक स्थान चाथम सौ मील, वंडूर वाच और माउंट हेरिएट व चूना पत्थर की गुफाएं किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? ऑप्शन है गोवा, ऑप्शन बी है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, option C Lakshadweep, option D Tamil Nadu. तो इसका उत्तर हो जाएगा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह हो जाएगा, ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि शीतकाल में उत्तर भारत में बारिश का मुख्य कारण क्या है? ऑप्शन ए पश्चिमी विक्षोभ, ऑप्शन बी लौटता हुआ मानसून, ऑप्शन सी सामान्य मानसून और ऑप्शन डी व्यापारिक पवनें। तो इसका कारण क्या है? पश्चिमी विक्षोभ है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फिलीपींस की मुद्रा का क्या नाम है? डॉलर, फिलिपाइन पेसो, यूरो, रुपया। इसके मुद्रा का नाम है फिलिपाइन पेसो है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है थाईलैंड की राजधानी क्या है? Option A Bangkok, option B Kathmandu, option C Jakarta, option B option D है अबू धाबी। तो थाईलैंड की राजधानी है बैंकॉक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा विभाग या फिर आयोग सरकार से वस्तुओं के एमएसपी की सिफारिशें करती है? कृषि मंत्रालय करती है या फिर कृषि लागत और मूल्य के मूल्य के लिए आयोग करते हैं या फिर श्रम और रोजगार मंत्रालय करते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर हो जाएगा कृषि लागत और मूल्य के लिए आयोग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मिड डे मील योजना का कार्यान्वयन किस मंत्रालय द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ऑप्शन बी है श्रम और रोजगार मंत्रालय, ऑप्शन सी है खाद्य मंत्रालय, ऑप्शन डी वित्त मंत्रालय। इसका उत्तर हो जाएगा मानव संसाधन विकास मंत्रालय हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि National Research Centre for Women in Agriculture कहाँ है? Option A Bhubaneswar, option B Kolkata, option C Indore, option D है भोपाल। तो ये कहाँ है? भुवनेश्वर में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ पचास चौवन के दौरान जापानी जै जैपोनिका और संकेतों के बीच अंतर नस्लीय संकरण कार्यक्रम निम्न प्रकार की फसलों के बीच शुरू किया गया था। ऑप्शन है ए है कि गेहूं, ऑप्शन बी चावल, ऑप्शन सी गन्ना और ऑप्शन डी रुई है।
इसका उत्तर हो जाएगा चावल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जिन वस्तुओं की मांग उनकी कीमत पर निर्भर करती है वे वस्तुएं कहलाती है। ऑप्शन ए वेबलेन वस्तुएं, ऑप्शन बी आवश्यक वस्तुएं, ऑप्शन सी जिफेन वस्तुएं, ऑप्शन डी है पूंजीवादी वस्तुएं। ये कहा जाता है किसको? वेबे वेब वेबलेन वस्तुओं को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कृषि सिंचाई और ऊर्जा परियोजनाओं को किस पंचवर्षीय योजना में प्राथमिकता दी गई थी? ऑप्शन ए प्रथम पंचवर्षीय योजना में, ऑप्शन बी द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, ऑप्शन सी तृतीय पंचवर्षीय योजना में, ऑप्शन डी है चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में। तो इसका उत्तर हो जाएगा प्रथम पंचवर्षीय योजना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं में अध्यक्ष के कम से कम कितने पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए हैं? ऑप्शन ए है एक तिहाई, ऑप्शन बी दो तिहाई, ऑप्शन सी तीन चौथाई, ऑप्शन डी है आधी। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक तिहाई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के प्रावधानों को समाज समाज के किस वर्ग को सत्ता हस्तांतरण की दृष्टि से ऐतिहासिक कदम माना जाता है? ऑप्शन ए मध्यम वर्ग, ऑप्शन बी कृषक वर्ग, ऑप्शन सी पुरुष वर्ग, ऑप्शन डी महिला वर्ग। तो इसका उत्तर हो जाएगा महिला वर्ग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तिहत्तरवें संविधान संशोधन की विशेषता नहीं है। ऑप्शन ए ग्राम सभा, ऑप्शन बी प्रत्यक्ष निर्वाचन, ऑप्शन सी पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा, ऑप्शन डी महिलाओं के लिए दो तिहाई आरक्षण। तो इसका उत्तर हो जाएगा महिलाओं के लिए दो तिहाई आरक्षण, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं के लिए किस तरह के चुनाव का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन है प्रत्यक्ष एवं गुप्त मतदान, ऑप्शन बी है कि अप्रत्यक्ष मतदान, ऑप्शन सी है गुप्त मतदान, ऑप्शन डी है खुला मतदान। तो इसका उत्तर हो जाएगा प्रत्यक्ष एवं गुप्त मतदान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में किसके चुनाव में आरक्षित राज्यों की चक्र चक्रा चक्रानुक्रम के चक्रानुक्रम से भरे जाने का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन ए है लोकसभा के चुनाव में, ऑप्शन बी है राज्यसभा के चुनाव में, ऑप्शन सी है विधानसभा के चुनाव में, ऑप्शन डी है पंचायत राज संस्थाओं के चुनाव में।
तो इसका उत्तर हो जाएगा पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा का सबसे कम चालक है? चांदी है, तांबा है, सीसा है या पारा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सीसा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अस्फाइट के बारे में कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन ए है, यह अत्यधिक गाढ़ा पॉलीक्लिक खुशबूदार यौगिकों का मिश्रण है। ऑप्शन बी, यह कार्बन डाइसल्फाइड में घुलनशील है। ऑप्शन सी है, सारा विश्लेषण अल्फाइट अल्फाल्ट रसायन के बारे में बताता है। ऑप्शन सी, उपरोक्त सभी सत्य है। तो इसका उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी सत्य है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक कार में प्रयोग की जाने वाले बैटरी में किसका यौगिक मिश्रण, किसका यौगिक प्रयोग होता है? ऑप्शन ए है magnesium, option B lithium, option C sodium, option D है कॉपर। तो इसमें प्रयोग होता है लिथियम का होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि ब्लू बेबी सिंड्रोम किन लक्षणों, किन लवणों के कारण होता है? Option A sulphate, option B chloride, option C carbonate, option D है नाइट्राइट। तो इसका उत्तर हो जाएगा नाइट्रेट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अधिकतम द्रव्यमान किसका है? ऑप्शन ए है electron, option B proton, option C neutron, option D hydrogen nucleus. तो सबसे अधिक द्रव्यमान किसका होता है? न्यूट्रॉन का होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी प्रमुख प्रदूषक कौन सा था? Option A methyl isocyanide, option B bromine, option C chlorofluorocarbon, option D chlorine. तो इसका उत्तर हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनेट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, न्यूक्लियस की द्रव्यमान संख्या। ऑप्शन ए है सदा उसके परमाणु क्रमांक से कम होती है, ऑप्शन बी है सदा उसके परमाणु क्रमांक से अधिक होती है, और ऑप्शन सी है सदा उसके परमाणु क्रमांक के बराबर होती है, और ऑप्शन डी है कभी उसके परमाणु क्रमांक के अधिक और कभी उसके बराबर होती है।
तो इसका उत्तर हो जाएगा कि कभी उसके परमाणु क्रमांक से अधिक और कभी उसके बराबर होती है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि टेनिस गेंद के समतल की अपेक्षा ऊंची चोटियों पर अधिक उछलने के का क्या कारण है? ऑप्शन ए कम गुरुत्वाकर्षण, ऑप्शन बी अधिक गुरुत्वाकर्षण, ऑप्शन सी कम गुरुत्वीय वायु, ऑप्शन डी कम वायु वातावरणीय ताप। तो इसका उत्तर हो जाएगा कम घनत्वीय वायु हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे पहला आर्यभट्ट कब छोड़ा गया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिहत्तर में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचहत्तर में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सतहत्तर में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ अठहत्तर में। तो ये छोड़ा गया था उन्नीस सौ पचहत्तर में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मेघाच्छन्न रात की अपेक्षा निर्मल रात अधिक ठंडी होती है, इसका कारण है? ऑप्शन ए चालन, ऑप्शन बी द्रवण, ऑप्शन सी विकिरण, ऑप्शन डी सूर्यताप। तो इसका उत्तर हो जाएगा विकिरण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, थर्मोस्टेट का उपयोग रेफ्रिजरेटर के तापमान के नियंत्रण में किया जाता है, इन इसमें होता है। ऑप्शन ए एक द्विधी धातु पट्टी होती है, ऑप्शन बी एक पारद तापमापी होती है, ऑप्शन सी चालू बंद स्विच, ऑप्शन डी है फ्यूज। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक द्विधी धातुक पट्टी होती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बहुत ऊंच तापमान को मापने के लिए हम प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए मरकरी तापमापी की, ऑप्शन बी प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी की, ऑप्शन सी ताप वैद्युत उता उत्तापमापी की, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर हो जाएगा प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी की, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ताप उपक्रम होता है। ऑप्शन ए धनात्मक ह्रास पर, ऑप्शन बी ऋणात्मक ह्रास पर, ऑप्शन सी तटस्थ अवस्था पर, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये होता है धनात्मक ह्रास पर होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि लेंस किससे बना होता है? पायरेक्स कांच का, फ्लिंट कांच का, या साधारण कांच का, या फिर कोबाल्ट कांच का।
तो ये बना होता है फ्लिंट कांच का बना होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि ऋग्वेद में निम्न में से किस देवता का उल्लेख नहीं है? ऑप्शन ए है विष्णु की, ऑप्शन बी मारुत की, ऑप्शन सी ब्रह्मा की और ऑप्शन डी सोम की। तो इसका उत्तर हो जाएगा ब्रह्मा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हर्षचरित के लेखक कौन थे? ऑप्शन ए हरिसेन थे, ऑप्शन बी बाणभट्ट थे, ऑप्शन सी, सी अमर सिंह थे, ऑप्शन डी कालिदास थे। इसके लेखक थे बाणभट्ट थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अष्टाध्यायी निम्नलिखित में से किसकी रचना है? पतंजलि की, पाणिनि की या कौटिल्य की या भारद्वाज की? तो अष्टाध्यायी रचना है पाणिनि की है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बिहार को इसका नाम कैसे मिला? ऑप्शन ए क्योंकि यह महावीर की कार्यस्थली थी, ऑप्शन बी क्योंकि यह गौतम बुद्ध की कार्यस्थली थी, ऑप्शन सी अधिक बौद्ध विहारों के कारण, ऑप्शन डी क्योंकि यहाँ बिहार शरीफ स्थित है। तो बिहार को इसका नाम कैसे मिला था? तो अधिक बौद्ध विहारों के कारण मिला था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन थे? ऑप्शन ए है पार्श्व पार्श्वनाथ है, ऑप्शन बी ऋषभ देव है, option C Mahavir, option D Adinath. इसके पहले तीर्थंकर थे ऋषभदेव थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने सत्रह सितंबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? Option A Kerala, option B Telangana, option C Bihar, option D Odisha. तो ये किया गया है किसके द्वारा घोषणा? तेलंगाना सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पुली थेवर जिनकी जयंती हाल ही में मनाई गई किस राज्य के स्वतंत्रता सेनानी थे? Option A Paschim Bengal, option B Tamil Nadu, option C Odisha, option D Gujarat. तो ये थे तमिलनाडु के थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि कला के क्षेत्र में सत्रिय क्या है जो हाल ही में समाचारों में रहा? ऑप्शन ए संगीत है, ऑप्शन बी नृत्य, option C painting, option D theatre कला। तो ये क्या है? एक प्रकार का नृत्य है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो दोस्तों आज का सेट हमारा यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। मिलते हैं दोस्तों अब अगले सेट में मिलते हैं।